नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Ground Beam के बारे में। मित्रों, वैसे तो ये टॉपिक मैं बाद में कवर करने वाला था, पर इस पर्टिकुलर टॉपिक पर मैंने यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस देखी है। कई वीडियोस में लोगों को मिसगाइड किया जा रहा है और कुछ लोग तो ये भी नहीं समझ पा रहे हैं कि Ground Beam और plinth beam में difference क्या है। तो मित्रों, आज के इस वीडियो में मैं आपको क्लियर करूंगा कि क्या Ground Beam और plinth beam दोनों अलग-अलग होते हैं या एक ही होते हैं, या फिर यदि ये अलग होते भी हैं तो क्या दोनों बनाने ज़रूरी है या एक बनाकर भी काम चलाया जा सकता है। मित्रों, वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए, तभी जाकर आपको आपके कंसेप्ट क्लियर हो पाएंगे। ये वीडियो सिविल इंजीनियर्स के साथ-साथ उन आम लोगों के लिए भी इम्पोर्टेंट है जो अपने घर का निर्माण कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो मित्रों, पहले तो हम ये जानते हैं कि Ground Beam कहते किसको है। तो जैसा कि दोस्तों इसके नाम से ही पता चल रहा है, Ground Beam मतलब जो हमारे ground लेवल पर बनाई जाती है उसे हम Ground Beam के नाम से जानते हैं। वहीं यदि हम plinth beam की बात करें तो इस beam का मतलब भी इसके नाम में ही छुपा हुआ है। plinth beam यानी plinth लेवल, यानी हमारी कुर्सी लेवल पर बनाई जाने वाली beam, उसे हम plinth beam के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों, यदि हम इन दोनों के बीच में difference की बात करें तो हमारा सबसे पहला difference तो यही आ जाता है कि इनका लेवल अलग-अलग होता है। plinth beam का लेवल होता है कुर्सी लेवल और Ground Beam का लेवल होता है हमारा ground लेवल। अब हम बात करते हैं कि Ground Beam बनाई क्यों जाती है। तो दोस्तों, इसको बनाने के मल्टीपल रीजंस हैं। उनमें से जनरली मेन रीज़न ये दिया जाता है कि यह आपके जो सॉइल में सेटलमेंट होता है और उस कारण जो हमारी दीवार सेटल हो जाती है उसे रोकता है। पर दोस्तों, इसमें कई लोग कंफ्यूज होते हैं कि यार वो काम तो हमारा plinth beam भी करता है। सर ने पिछली वीडियो में बताया था कि plinth beam का भी ये फीचर है कि वह दीवार की अनइवन सेटलमेंट की समस्या को रोकता है, तो फिर Ground Beam का क्या काम है। तो दोस्तों, इसको समझने के लिए हमें ये जानना होगा कि जब आप plinth beam के नीचे जो ब्रिक वर्क करते हैं या स्टोन वर्क या ब्लॉक वर्क या जो भी करते हैं, उसके नीचे की दीवार की ऊंचाई कितनी होती है। मतलब जनरली यह होता है कि पाँच से छः फीट तो वह ज़मीन के अंदर गहरी होती है और लगभग तीन से चार फीट वह ज़मीन के ऊपर होती है। तो यदि हम जनरली मोटा-मोटा हिसाब लगाएं, वह साढ़े सात आठ फीट के आसपास होती है। यदि हम पीसीसी से लेकर plinth beam तक की बात करें तो मतलब कुल मिला के हमारी जो हाइट है दीवार की वो सात से आठ फीट बैठ जाती है और कुछ केस में तो ज़्यादा भी बैठ जाती है। तो मित्रों, क्या होता है कि कुछ जगह ऐसी होती है जहाँ पर सॉइल इतनी मजबूत नहीं होती है, मतलब हमारी जो मिट्टी है उसकी सहन शक्ति इतनी कमज़ोर होती है कि वह समय के साथ सेटल होती रहती है। और इस कारण क्या होता है Friends, आपके plinth beam के ऊपर तो कुछ नहीं होगा, plinth beam के ऊपर तो आप ये गारंटी मानकर चलिए कि कोई अनइवन सेटलमेंट या सेटलमेंट क्रैक्स नहीं आएंगे क्योंकि आपने plinth beam बना रखी है। पर plinth beam के नीचे जो हमारा ब्रिक वर्क का हिस्सा होता है उसमें हो सकता है आपको क्रैक्स नज़र आए और यह भी हो सकता है कि क्रैक्स ज़्यादा बड़े हो जाएं तो हमारा जो अंदर मिट्टी का भराव है वो उसमें से रिसने लगे।
और इस कारण क्या होता है Friends, हमारा फ्लोर सेटल हो सकता है। तो हमारे फ्लोर में सेटलमेंट ना हो, इस कारण दोस्तों हम क्या करते हैं कि जो हमारे सात से आठ फीट की plinth beam के नीचे हाइट है ब्रिक वर्क की, उसे हम डिवाइड कर देते हैं Ground Beam की सहायता से। तो जनरली क्या होगा कि ground के ऊपर ऊपर का जो भी ब्रिक वर्क या स्टोन वर्क जो भी होगा उसका लोड Ground Beam अपने ऊपर ले लेगी और इससे लोड डिवाइड हो जाएगा और उस कारण सेटलमेंट की समस्या बहुत हद तक न्यूट्रलाइज हो जाएगी। मित्रों, यदि हम इसके दूसरे फीचर की बात करें तो ऑब्वियस सी बात है कि आप एक मजबूत सी beam को अपने स्ट्रक्चर में इंक्लूड करोगे तो स्ट्रक्चर की स्ट्रेंथ बहुत हद तक बढ़ जाती है, जो कि फिलहाल आपको कोई महसूस नहीं होगी, पर भूकंप के समय यह घर को और अच्छे तरह से जकड़ के रखती है। मित्रों, यदि हम इन दोनों के बीच में बाकी डिफरेंसेस की बात करें तो इनके बीच में अगला difference आता है कि जो हमारी Ground Beam है वो plinth beam के मुकाबले हैवी बनाई जाती है। मतलब यदि ऐसा होता है कि आप Ground Beam और plinth beam दोनों का निर्माण कर रहे हैं तो हमारी Ground Beam की डेप्थ और विड्थ वो plinth beam की तुलना में ज़्यादा होती है। मतलब एक प्रकार से उसे हम ज़्यादा मजबूत बनाते हैं और वहीं हम plinth beam को थोड़ा कम मजबूत बनाते हैं। पर यदि आप सिर्फ plinth beam का निर्माण कर रहे हैं तो आपको plinth beam ही पूरी अच्छी डेप्थ लेकर बनानी है। पर यदि आप दोनों बीमों का निर्माण कर रहे हैं तो आपको सिर्फ Ground Beam हैवी बनानी है, बाकी plinth beam आप नॉर्मल बना सकते हैं। मित्रों, यदि आपको plinth beam के और भी फीचर्स के बारे में जानकारी करनी है तो इस पर हम एक वीडियो बना चुके हैं, आप उस पर जाकर plinth beam को डिटेल में जान सकते हैं। इस वीडियो में हम जनरली Ground Beam पर फोकस करेंगे। तो मित्रों, इनमें अगला difference होता है कि हमारी plinth beam mainly earthquake resistance के लिए बनाई जाती है। हालांकि इसके और भी कई फीचर्स होते हैं, वो आपको उसी वीडियो में पता चलेंगे, क्योंकि इस वीडियो में मैं plinth beam को ज़्यादा खींच नहीं सकता। पर जो हमारा Ground Beam का मेन फीचर होता है वह सेटलमेंट की समस्या को दूर रखना और सेफ्टी को इंक्रीज करना होता है। तो दोस्तों, अब आते हैं कि कंक्लूजन पर कि आखिर हमें दोनों beam बनानी चाहिए या सिर्फ plinth beam बनानी चाहिए या सिर्फ Ground Beam बनाने से काम चल जाएगा। तो मित्रों, ये दोनों beam अलग-अलग होती है, एक प्रकार से आप इसे एक्स्ट्रा सेफ्टी फीचर मान सकते हैं। तो दोस्तों, अब आप लोग पूछेंगे कि यार सुनने में तो ये दोनों ही beam हमारे स्ट्रक्चर के लिए इंपॉर्टेंट लग रही है, तो अब हमें क्या Ground Beam में भी पैसा बिगाड़ने की आवश्यकता है या नहीं है? तो दोस्तों, यदि आपके आसपास के घरों में सेटलमेंट की समस्या बहुत ज़्यादा है, मतलब आप वहाँ देखते हैं कि कईयों के फ्लोर धंस रखे हैं, कईयों की दीवारों में क्रैक्स हैं, अगर आपको ऐसी सिचुएशन दिखती है तो दोस्तों मैं आपको सिंपल सी Ground Beam ना बनाकर एक piled ground beam बनाने की सलाह दूंगा, या आपका पूरा ही स्ट्रक्चर पाइल पर डिज़ाइन करने को कहूँगा। वह एक बहुत ज़्यादा रिलायबल सॉल्यूशन होगा, क्योंकि दोस्तों ऐसे एरिया में जहाँ सेटलमेंट की समस्या बहुत अधिक है, या आप ये कह सकते हैं कि वह जगह बहुत ज़्यादा जललग्न है या फिर वहाँ की सॉइल बहुत लूज़ है, उस कंडीशन में आपके स्ट्रक्चर को एक piled ground beam ही बचा सकती है, ना कि एक सिंपल Ground Beam. हालांकि piled ground beam को हम आने वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे, पर अभी के लिए ये जान लीजिए कि ऐसी कंडीशन में आपको सिंपल Ground Beam पर नहीं जाना है। फिर आप लोग पूछेंगे कि सर फिर आपने ये सब क्यों बताया कि ये सेटलमेंट को रोकता है या ये ऐसे करता है वैसे करता है। तो दोस्तों मैं आपको एक प्रैक्टिकल बात बताऊं आपने मारुति भी देखी होगी और मर्सिडीज़ भी देखी होगी। एक आती है पाँच लाख रुपए की और एक आती है पचास लाख से ऊपर की। दोनों में पाँच बंदे ही बैठ सकते हैं, दोनों ही अपनी अपनी मंजिल तक पहुँचा देगी। पर किसी की चॉइस मर्सिडीज़ होती है क्योंकि उसके पास धन की मात्रा अधिक होती है और किसी की चॉइस मारुति सुजुकी होती है। इसी प्रकार से यदि आप अपने नॉर्मल घर में भी Ground Beam का निर्माण करवाते हैं तो यह एक प्रकार से आपका एडिशनल सेफ्टी फीचर ही होगा। इससे आपको यह गारंटी नहीं मिलेगी कि आपकी ज़मीन में सेटलमेंट नहीं होगा। दोस्तों, एक प्रकार से उन्हीं गाड़ियों का उदाहरण ले तो आपको कितनी भी महंगी गाड़ी या कितनी भी लग्जरी गाड़ी यह आश्वासन नहीं दे सकती कि आप उसमें एक्सीडेंट होने पर मरोगे नहीं या आपको बिल्कुल चोट नहीं आएगी। बस आपको यह आश्वासन दे सकते हैं कि हाँ, एक्सीडेंट होगा तो उस केस में इस गाड़ी में बहुत अच्छे सेफ्टी फीचर है। और वहीं ऐसा नहीं है कि हर मारुति सुजुकी चलाने वाला मरेगा ही मरेगा। तो दोस्तों, इस प्रकार से समझिए कि अगर वहाँ पे छोटी मोटी सेटलमेंट की समस्या है तो हम पीसीसी के अंडर ही अच्छा कॉम्पैक्शन करके उसका बढ़िया ट्रीटमेंट कर सकते हैं ताकि आगे कोई सेटलमेंट की समस्या ना हो। इसके लिए आप मेरे वीडियोस रेगुलर देखिए, आपको वो चीज़ करनी आ जाएगी। पर यदि आप चाहते हैं कि यदि हम Ground Beam बनाएं तो मेरी आपको यही एडवाइस रहेगी कि यदि आप लोन लेकर घर बना रहे हैं या आपकी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत टाइट है या आप बहुत बजट घर का निर्माण कर रहे हैं तो इसे हमेशा अवॉइड कीजिए। हाँ, यदि आपके पास कोई पैसे की कमी नहीं है और आप इसे as a safety feature add करना चाहते हैं तो ज़रूर ऐड कीजिए। ये एक प्रकार से आपके घर को स्ट्रेंथ ही प्रदान करेगा। ये कुछ नहीं, एक गिमिक है। हाँ, वो बात अलग है कि हम कोई कमर्शियल प्रोजेक्ट डिज़ाइन करते हैं या कोई फैक्ट्री डिज़ाइन करते हैं जहाँ पर लोड बहुत हैवी होगा या वहाँ पर एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होगी, तो उस केस में तो दोस्तों हमें करना पड़ता है। पर एक रेजिडेंशियल हाउस जहाँ पे इतना कुछ लेना देना नहीं है, वहाँ आपको ये सब करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ हम जब स्टोन वर्क या ब्रिक वर्क करते हैं तभी इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी के साथ मैं ऐड कर दूं कि आप प्रीमियम कपड़े डॉट कॉम पर जाकर कोई भी तीन प्रीमियम कॉटन टी शर्ट खरीद सकते हैं, वो भी सिर्फ नौ सौ निन्यानवे रुपये में। अभी जाकर चेकआउट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you, have a nice day.